देखेंगे, gate exam में पूछा गई ये question, जो की based है structure के उपर, ठीक है, structure तो मची तदर से पढ़ी चुके है, अब यहाँ पर ये structure पहले declare किया गया है, जिसका नाम है our node, ठीक है, इसके अंदर जो members है, वो क्या है, तीन characters है, जिनका नाम है x, y and z, ये तीन characters है, अभी इनको memory allocate नह हमने structure का variable create किया है p, variable declare किया है p, अब जाकर structure को memory allocate होगी, तो कितनी memory allocate होगी, तो देखो, p को कुछ memory allocate होगी, कितनी होगी, जितने इसके अंदर members है, इसके अंदर members कितने है, three members है, और तीनों ही क्या है, characters है, तो ये हुआ हमारे x के लिए, ये हुई हमारी y के लिए, और ये इसके बाद हम यहां पर आते हैं, यहीं पर हमने उनको इन्लाइस भी कर दिया है, हमने x को इनैचलाइस किया है 1 से as a character, ना पर 1 as a character,iano हुआ है ध्यान लगाना, इसके बाद 0 भी as a character, यहां पर इन्लाइस हुआ है, आई तो 97 होती है अब इसकी value क्या है 97 है उसमें हमने 2 प्लस किया 99 आया 99 किसकी sky value होती है c की होती है ठीक है तो यहाँ पर c store हो जाएगा आप देखो exactly c ने store होता है यहाँ पर इनकी भी sky value c store होती है 1 character की sky value 0 character की sky value और c character की sky value वो ही store होती है लेकिन क्योंकि हम print तो percent c से character की forming करने वाले है यह सीलिए मैंने directly यहाँ पर characters लिख दी है ठीक है अब हो सकता है small e की sky value कुछ और हो लिकिन हम उसमें plus 2 करेंगे तो obviously c ही आएगा e में 2 plus करेंगे तो ठीक है इसके बाद हम यहाँ पर आते हैं अब यहाँ पर यह सब करने से पहले हम assume कर लेते हैं कि इस structure का जो base address है इस structure का जो address है वो क्या है 2000 है वैसा assume कर लेते हैं ठीक है क्या है 2000 है इस structure P का जो address है वो क्या है 2000 है हम वो assume कर लेते हैं और इस 2000 location पर मतलब जैसे उस structure को memory मिली 2000 location पर उसको क्या मिली है, memory मिली है थीक है । यह क्या है structure का address है और वहीं पर सबसे पहले क्या store हो गया है, उसके बाद 2000 and one location पर कौन store होगा? य, then 2002 location पे क्या store होगा, Z store होगा, क्योंकि एक-एक byte की जोगत है इनको, अगर यही integer होता तो यहाँ पे 2004 location पे store होता, और यह 2000 जो है हमारा assumed address है, हमने यह assume किया है, वही हमारे structure का भी address है, इस P का भी address है, इसके बाद में यहाँ पे हमने एक pointer declare किया है, किस type का, structure type का मतलब हम चाहते हैं, कि हम एक structure का address कहीं store करना चाहते हैं, ठीक है, तो structure का address store करना चाहते हैं, तो structure pointer ही हमें declare करना पड़ेगा, तो हमने इसी लिए structure pointer declare किया है, जिसका नाम हमने क्या दिया है, क्यों को कितनी memory allocate होगी, जितनी एक pointer को allocate होती है अगर 8 bytes एक pointer को allocate होती है तो Q को 8 bytes ही मिलने वाली है यहाँ पर हम आये इसके अंदर हमने डाल लिया address of P मैं बार-बार आपको बता रही हूँ P का address क्या होगा हमने assume कि है 2000 तो वही address इसके अंदर आ जाएगा Q के अंदर आ जाएगा क्योंकि हमने क्या बुला है कि Q के अंदर आ जाए P का address आ जाए आ गया है यहाँ तक बिल्कुल clear है इसके बाद में हम यहाँ पर आए यहाँ बलब आपको जहां से देखना है output क्या आएगा तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम innermost bracket को evaluate करें Q का मतलब क्या है 2000 उसको हम convert कर रहे हैं यहाँ पर type का string हुई हो उसको हमें character pointer में convert कर रहे हैं तो content तो उसके वही 2000 लेकिन और compiler समझ जाएगा कि यह एक character pointer की तरह इस चीज को क्या किया जाए ट्रीट किया जाए इसको एक character pointer की तरह treat किया जाएगा ताकि उसमें जो भी हम arithmetic operations perform करेंगे वो character pointer की तरह ही होने वाले हैं तो ये 2000 है उसके बाद में हमने उसमें plus 1 किया क्योंकि अभी character pointer है तो plus 1 करने पे जो result आएगा वो क्या आएगा यहां तक का result आया है 2000 and 1 आया है यही अगर integer pointer होता तो उसमें अगर हम plus 1 करते तो 2004 आता तो यहां तक का result आया है 2000 and 1 आया है यहां तक का result 2000 and 1 आया है उस address पर रखी हुई value क्योंकि यहां पर हमने interaction operator का dereferencing operator का use किया है तो 2001 address पर रखी हुई value 2001 address पर जो value है वो क्या है 0 है तो output में क्या आएगा जीद हो आएगा उसके बाद हमने लगाया है comma तो comma आजाएगा फिर यहां पर हमने लिखा है percent c again हमें character tint करवाना चाहते है कौन सा तो यहां पर दिखो 2000 को हमने क्योंकि यह क्या है 2000 यह क्यों क्या है एक structure pointer है उसको पहले हमने character pointer में convert किया उसमें हमने plus two किया तो desert आया 2002 आया उसके बाद हमने बोला उस पर रखी हुई value तो 2002 address पर रखी हुई value क्या है c है तो output में क्या आ जाएगा c आ जाएगा तो क्योंकि different choices दे रखी थी एक में लिख रखा था यहाँ पे single course रखा रखे थे तो वो नहीं आएगा क्योंकि output में हम जो print करने percent c के हबज़े तो उसमें single course नहीं आते है हम जब store करते हैं हमें single course देने पढ़ते लेकिन output में नहीं आते है तो simply output में क्या आएगा 0, c आएगा ओके